शपथ ग्रहण समारोह के लिए इकाना स्टेडियम तैयार है और इन तैयारियों में क्या खास बात है वो हम आज आपको दिखाते हैं। खास बात सबसे ये है जो हमारे इस स्टेडियम के सामने जो बैनर लगे हुए हैं, जो स्टैंडी लगे हुए हैं, ये सबसे खास चीज़ है। विजय बहादुर यादव अध्यक्ष जिला पंचायत, आप यहाँ से देखेंगे और यहाँ से लगातार, यानी जो रास्ता आप सामने देख रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के झंडों के साथ विजय बहादुर यादव के अध्यक्ष जिला पंचायत के ये पोस्टर लगे हुए हैं। लगातार प्रधानमंत्री बीच-बीच में मोदी का पोस्टर लगा हुआ है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, ये खास बात विजय बहादुर यादव इसलिए हैं क्योंकि विजय बहादुर यादव समाजवादी पार्टी में रहे और इसके बाद भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइन किया उन्होंने। पिछली बार भी वही थे जिला पंचायत अध्यक्ष और अब की बार फिर जिला पंचायत अध्यक्ष बने हैं और उनको यहाँ पर बहुत महत्व दिया गया है। और जो मेन गेट है, आप स्टेडियम का देख रहे हैं सामने जो मेन गेट है, यानी मुख्य द्वार के अगल बगल दोनों तरफ, यानी दाईं तरफ और बाईं तरफ अपर्णा यादव के पोस्टर लगे हुए हैं। स्वागत करने के लिए अपर्णा यादव के पोस्टर यहां लगाए गए हैं। समाज सेविका के तौर पर माननीय अपर्णा यादव जी लिखा हुआ है। उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी को शपथ ग्रहण समारोह में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के आगमन पर हार्दिक स्वागत है। ये एक दाईं तरफ और एक बाईं तरफ, दोनों तरफ अपर्णा यादव के पोस्टर लगे हुए हैं। यानी अपर्णा यादव जो मुलायम परिवार की बहू हैं और चुनाव से कुछ दिन पहले ही भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की थी उन्होंने, समाजवादी पार्टी छोड़कर भाजपा में आई हैं। उनको दोनों को, यानी समाजवादी पार्टी से आए दोनों लोगों को यहाँ पर बहुत महत्व दिया गया है। अगर मेन गेट पर जो एंट्री गेट है वहाँ पर पोस्टर लगे हैं और मेन रास्ते पर पोस्टर लगे हैं, बैनर लगे हैं, इसका मतलब ये है कि भारतीय जनता पार्टी ने इस शपथ ग्रहण समारोह में सारे समीकरण साधने की कोशिश की है। इसके पहले आपको बता दें, जो प्रोटेम स्पीकर रमापति शास्त्री को बनाया गया था, वो एक जातीय समीकरण साधने की कोशिश की थी और वही रिफ्लेक्शन विधानसभा में भी नजर आ सकता है। और यहां पर जो मुलायम सिंह के परिवार के लोग हैं, समाजवादी पार्टी के लोग हैं, जो छोड़कर आए हैं, उनको यहाँ पर सम्मान दिया गया है, उनके बैनर और पोस्टर लगाए गए हैं। तो ये भारतीय जनता पार्टी का बड़ा संदेश है कि पार्टी में आने वाले प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो, उसका स्वागत किया जाएगा, उसको सम्मान दिया जाएगा। इसके अलावा चूंकि एमएलसी चुनाव भी है और एमएलसी के चुनाव में स्थानीय निकाय का जो चुनाव होता है वहां पर जिला पंचायत के ही वोट होते हैं, स्थानीय निकाय के वोट होते हैं, कैंट बोर्ड के वोट होते हैं, वही जो प्रतिनिधि चुने जाते हैं वही वोट देते हैं। इसलिए भी ये मैसेज एक है जिला पंचायत अध्यक्ष के यहाँ पर बैनर पोस्टर लगे होना कि ये मैसेज है कि जिला पंचायत के जरिए किस तरह से एमएलसी चुनाव के समीकरण साधने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी कर रही है। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
योगी आदित्यनाथ के दोबारा शपथ लेने के लिए इकाना स्टेडियम तैयार है। सुरक्षा इंतजाम भी पुख्ता कर लिए गए हैं। हम इस समय इकाना स्टेडियम के बाहर ही खड़े हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यहाँ पर तैयारियां चल रही हैं। पूरे स्टेडियम को एसपीजी ने अपने प्रोटेक्शन में ले लिया है, अपनी अंडरटेकिंग में ले लिया है। और आप देख रहे हैं गेट है सामने, जहां पर भव्य द्वार बनाया गया है। चारों तरफ बैनर लगे हैं, भारतीय जनता पार्टी के झंडे लगे हैं, अंदर भी आपको बैनर दिखाई दे रहे हैं। सिक्योरिटी पर्सनल्स खड़े हुए हैं और बिना किसी की अनुमति के, जो अधिकारी हैं एसपीजी के, उन, उनकी अनुमति के बगैर कोई भी एंट्री नहीं है। फिलहाल यहाँ कल शपथ ग्रहण समारोह होना है चार बजे, उसके पहले की तैयारियां चल रही हैं। अंदर साफ सफाई और अन्य कामों के लिए लोग आ जा रहे हैं, जो कर्मचारी हैं, जो लेबर हैं, मजदूर हैं, वो यहाँ पर लगातार मूवमेंट हो रहा है और पूरे इलाके को स्पेशल प्रोटेक्शन दिया गया है। यानी स्टेडियम के आसपास का जो दो से तीन किलोमीटर का इलाका है, वहां पर पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था की गई है और हाई राइज बिल्डिंग आसपास हैं, तमाम ऐसी बिल्डिंगें हैं जो अभी बन रही हैं और तमाम बिल्डिंगें तैयार खड़ी हैं जहां पर लोग रह रहे हैं। आप सामने देख रहे हैं पुलिस मुख्यालय है, जो प्रदेश का इकलौता ऐसी बिल्डिंग है, सिग्नेचर बिल्डिंग जिसको कहा जाता है। वहां पर सारे इंतजाम हैं सुरक्षा के और हाई राइज बिल्डिंग उसके आसपास जो आपको दिख रही हैं वो भी वहां ऊपर कमांडो रहेंगे, एटीएस के तैनात रहेंगे, जिनकी रेंज में पूरा स्टेडियम होगा ये। और वहां पर स्नाइपर्स भी रहेंगे, स्पॉटर्स भी रहेंगे। स्पॉटर्स यानी वो लोग जो अराजक तत्व या आतंकवादी, उन लोगों को पहचान लेते हैं, भीड़ में भी पहचान लेते हैं, चाहे वो जितने चेहरे बदल कर आएँ, उनको पहचान कर उनको चिन्हित करते हैं और उनको पकड़ने का काम करते हैं। वो उनको स्पॉटर्स बोला जाता है। उनको इस तरह की ट्रेनिंग दी जाती है स्पॉटर्स को कि कोई भी ऐसा अराजक तत्व, आतंकवादी, गुंडा, माफिया, कोई भी चेहरा उनसे बच नहीं सकता। तो ये सामने बिल्डिंगों में स्पॉटर्स और स्नाइपर्स रहेंगे, एटीएस के कमांडो रहेंगे। और ठीक स्टेडियम के दूसरी तरफ एक शॉपिंग मॉल बना हुआ है। ये शॉपिंग मॉल कल यानी शपथ ग्रहण समारोह के दौरान बंद रहेगा। सिक्योरिटी के लिहाज से इसको बंद रखा जाएगा और इस एरिया में यातायात भी, ट्रैफिक व्यवस्था भी आज शाम से बदल जाएगी। यानी जो वाहन सामान्य रूप से यहाँ चलते थे वो नहीं चलेंगे। आप जो सामने रास्ता देख रहे हैं वो शहीद पथ कहलाता है। एयरपोर्ट से सीधे यहाँ पर प्रधानमंत्री की फ्लीट और मुख्यमंत्री की फ्लीट और बड़े लोगों की फ्लीट यहाँ पर पहुँचती है हमेशा। और हालांकि इस बार स्टेडियम में पीछे की तरफ तीन एयर एयर स्ट्रिप बनाई गई हैं, यानी हेलीपैड बनाए गए हैं। उन हेलीपैड पर प्रधानमंत्री के तीन हेलीकॉप्टर उतरेंगे। ये सारे इंतजाम पुख्ता कर लिए गए हैं। तीन लेयर में सिक्योरिटी होगी, यानी जहां पर प्रधानमंत्री का मंच होगा वहां पर एसपीजी प्रोटेक्शन करेगी। उसके अलावा स्टेडियम के भीतर की जितनी जगह है वहां पर पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस रहेंगी और बाहर का इलाका यानी जहां हम खड़े हुए हैं वो भी पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्सेस देखेंगी। तो थ्री लेयर सिक्योरिटी इंतजाम है। पाँच हजार से ज़्यादा पुलिसकर्मी, पंद्रह से ज़्यादा आईपीएस और करीब पचास से ज़्यादा पीपीएस अफसर यहां पर तैनात किए गए हैं। Sub inspector, deputy SP level के तमाम ऐसे अधिकारी हैं जिनको आज शाम को यहां पहुंचना होगा। कल से सुबह से उनकी ड्यूटी शुरू हो जाएगी। इन पुख्ता इंतजामों के बीच कल शाम को चार बजे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दोबारा मुख्यमंत्री की शपथ ग्रहण करेंगे और इस दौरान पूरे पुख्ता इंतजाम जो सुरक्षा के हैं, जो तैयारियां हैं, वो पूरी कर ली गई हैं। आज शाम से ही इस रोड पर, यानी जहां मैं खड़ा हूं, जहां आप देख रहे हैं पीछे मूवमेंट, वो सब मूवमेंट बंद कर दिए जाएंगे और इस रास्ते को ब्लॉक कर दिया जाएगा। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।